हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे आलू प्याज के पराठे एकदम फुले फुले नरम और चटपटे। अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो आपके पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आलू की स्टफिंग तैयार करेंगे। आलू को उबालकर ठंडा करके उन्हें मैश कर लेंगे। मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए थे। अब एक बारीक कटा हुआ प्याज लेंगे। साथ ही मैंने लिया है हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट। इन्हें मैंने क्रश कर लिया था। अब मैंने यहाँ पर जीरा और साबुत धनिया को भूनकर इसका पाउडर बनाया है। इसे भी एक चम्मच डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। कलर के लिए एक चौथाई चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर डालेंगे। एक चौथाई चम्मच इसमें आमचूर पाउडर डालेंगे। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा क्रश की हुई कसूरी मेथी डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और आधा चम्मच अजवाइन को भी हम हाथ से क्रश करके डाल देंगे। और स्वादानुसार नमक डालकर ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो बहुत टेस्टी पराठे बनने वाले हैं, रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें। तो अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। तो पराठों की स्टफिंग बनकर तैयार है। यहाँ पर मैंने पराठे का आटा भी गूंथ कर तैयार कर लिया है। आटा हम इसका सॉफ्ट ही लगाएँगे, ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है, नहीं तो हमारे पराठे फट भी सकते हैं। तो चलिए अब पराठा बनाना शुरू करते हैं। अब हम यहाँ पे आटे की लोई तैयार करेंगे। लोई हम मीडियम साइज़ की बनाएँगे क्योंकि हम पराठा बना रहे हैं। अब हम इसे हाथों से साइड से इस तरीके से हल्का हल्का प्रेस करते हुए चपटा करेंगे। तो अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो पराठे बिल्कुल नहीं फटेंगे। अब हम इसमें एक डेढ़ चम्मच के करीब स्टफिंग रख देंगे और इसे चारों तरफ़ से फोल्ड कर देंगे। अब इसे सूखे आटे में लपेटेंगे और एक चकले के ऊपर रखकर चारों तरफ़ से हाथ से हल्का हल्का प्रेस करेंगे। इससे जो पराठे की स्टफिंग है वह पूरे पराठे में अच्छे से चारों तरफ़ फिल हो जाती है और आपके पराठे कहीं से भी खाली नहीं रहेंगे। तो आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा सूखा आटा और लगा सकते हैं। अब इसे बेलन की मदद से हल्का हल्का प्रेस करते हुए बेलेंगे। तो देखिए यह तैयार हो गया है। अब मैंने यहाँ पर एक तवा गैस पर गर्म होने के लिए रखा है। इसके ऊपर हम पराठा डाल देंगे। जब पराठा एक साइड से पक जाए तो इसे पलट लेंगे और ऊपर से घी लगा देंगे। तो आप चाहो तो इसमें तेल भी लगा सकते हैं, लेकिन घी के पराठे और भी स्वादिष्ट बनते हैं, इसलिए यह ऑप्शनल है। बस इसी तरह से दूसरी तरफ़ पलट लेंगे और ऊपर से घी लगा देंगे। तो पराठे बहुत अच्छे से फूल रहे हैं। इन्हें चारों तरफ़ से प्रेस करते रहें और दोनों तरफ़ से ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो देखिए पराठा अच्छे से सिक गया है। इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो बस इसी तरह से एक और पराठा तैयार करेंगे। तो अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो गारंटी है आपके पराठे बिल्कुल नहीं फटेंगे। तो दूसरा पराठा भी बनकर तैयार हो गया है, इसे भी तवे पर डाल देंगे। जैसे ही एक साइड से ब्राउन हो जाए तो दूसरी तरफ़ पलटकर इसमें दोनों साइड से घी लगा देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार पराठे बनकर रेडी हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं पराठे किस तरह से फूल रहे हैं। तो यह पराठा भी बनकर रेडी हो गया है, इसे भी निकाल लेते हैं। बस इसी तरह से हमें सारे पराठे बनाकर तैयार करने हैं। बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और आलू प्याज के पराठे तो लगभग हर किसी को पसंद आते हैं। तो यह हमारे आलू प्याज के पराठे बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं। आप इसे दही, रायता या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा आने वाला वीडियो का नया नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।